Hello everyone, welcome to Lucky Education. और आज हम एक टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं WTO, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, आज की डेट में देखो दुनिया भर में जितना भी दो देशों के बीच में जो ट्रेड हो रहा है, दो देशों के बीच में या मल्टीपल कंट्रीज के बीच में जो इंटरनेशनल ट्रेड हो रहा है, इंटरनेशनल ट्रेड जिसमें आपका एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट दोनों इसके पार्ट है, तो इस इंटरनेशनल ट्रेड को रेगुलेट करने के लिए एक इंटरनेशनल लेवल पर एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसका नाम है WTO। ठीक है, इससे पहले भी एक ऑर्गेनाइजेशन हुआ करता था जिसका नाम है GATT, general agreement on tariff and trade. GATT को रिप्लेस करके बन गया था WTO। हम जानेंगे WTO क्या है और इसके क्या-क्या फंक्शंस हैं और साथ के साथ में इसको क्यों क्रिटिसाइज किया जाता है, ये सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे। ये वाला जो टॉपिक है आपको मैं बता दूं, क्लास टेंथ की economics chapter number 4 globalisation and Indian economy यहाँ पर दे रखा है और कई जगह पर आपको हेल्प करेगा। छोटा सा इसका एक इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। ये चीज आपकी बुक में नहीं है, ये मैंने WTO की जो साइट है, वेबसाइट, वहां से डायरेक्ट लिया है। तो WTO का क्रिएशन हुआ था 1 जनवरी 1995 को। ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है कि WTO का जन्म कब हुआ था, 1 जनवरी 1995। अच्छा, किसकी जगह पर हुआ था? इसका हुआ था गाट की जगह पर। गाट मैंने अभी बताया था। और WTO से पहले क्या हुआ करता था? WTO से पहले इंटरनेशनल ट्रेड के लिए गाट हुआ करता था, जो गुड्स में ट्रेड को डील करता था। बाद में WTO आता है, WTO गुड्स के साथ साथ सर्विसेज में भी ट्रेड, ट्रेड को डील करता है। ठीक है, तो WTO की बेसिक जानकारी क्या हुई? जन्म हुआ इसका 1995 में। एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो कई सारे देशों के बीच में जो ट्रेड हो रहा है, इंटरनेशनल जो ट्रेड हो रहा है, उससे संबंधित रूल्स बनाता है, ग्लोबल रूल्स बनाता है इंटरनेशनल ट्रेड से संबंधित। इसका पर्पज ये भी है कि ये इंश्योर करेगा कि ट्रेड का जो फ्लो है जितना स्मूथ हो सके, जितना फ्रीली हो सके, उसको इंश्योर करना है। जो देशों के बीच में जो ट्रेड हो रहा है वो आसानी से ट्रेड हो सके, उसमें बीच में कोई रेस्ट्रिक्शन ना हो, फ्रीली ट्रेड हो सके और फ्री एंड फेयर मैनर में ट्रेड हो सके। ये इंश्योर करना किसकी जिम्मेदारी है? WTO की। रूल्स बनाने की जिम्मेदारी किसकी है? WTO की। It supported the liberalisation of foreign trade and investment in India. साथ के साथ में WTO ये भी सपोर्ट करता है कि इंडिया में लिबरलाइजेशन हो, इंडिया में इन्वेस्टमेंट हो, बाहर से इन्वेस्टमेंट आए, एफडीआई आए, इस चीज को भी WTO सपोर्ट करता है। WTO को शुरू किया गया था डेवलप्ड कंट्रीज के इनिशिएटिव पर। ध्यान रखना, WTO जो बनाया गया था डेवलप्ड कंट्रीज का जो इनिशिएटिव था, डेवलप्ड कंट्रीज की पहल पर WTO को बनाया गया था। और इसका मेन ऑब्जेक्टिव वही है, इंटरनेशनल ट्रेड से संबंधित जब या फिर हमारे इंटरनेशनल ट्रेड को लिबरलाइज करना और ये इंश्योर करना कि इसके जो मेंबर हैं, आज की डेट में 164 मेंबर हैं इसके, तो इसके मेंबर जो हैं इनके रूल्स का पालन करें, ये जिम्मेदारी है WTO की। तो बेसिक इंट्रोडक्शन आए तो ये बेसिक इंट्रोडक्शन लिखना है, ठीक है। बड़ा क्वेश्चन आए तो इसके साथ साथ इसका क्रिटिसिज्म भी लिख देना है। तो अब यहाँ पे बात की जा रही है WTO को क्रिटिसाइज क्यों किया जाता है। देखो, पूरी दुनिया में दो तरह के लोग हैं या दो तरह के कंट्रीज हैं। एक हैं आपके डेवलप्ड कंट्रीज जिनको हम बोलते हैं विकसित देश, और दूसरी तरफ है डेवलपिंग कंट्रीज जिनको हम बोलते हैं विकासशील देश। भारत अपना डेवलपिंग कंट्री है, यूएसए डेवलप्ड कंट्री है, ठीक है। तो इन दोनों के देशों के बीच में क्या है, विवाद है। अच्छा, क्रिटिसिज्म क्यों किया जाता है? पहली चीज, हालांकि अगर देखी जाए WTO को किस लिए बनाया गया था, WTO को इसलिए बनाया गया था ताकि ये फ्री ट्रेड को इंश्योर कर सके बिटवीन ऑल दी कंट्रीज। मगर यहाँ पे देखने को मिलता है कि जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं वो अनफेयरली इंप्लीमेंट करते हैं कुछ रूल्स को। WTO के जो रूल हैं उनको प्रॉपरली फॉलो नहीं किया जाता है, डेवलप्ड कंट्री कम मानते हैं, डेवलपिंग कंट्रीज पर उनको थोपा जाता है और यहाँ पर ज़्यादा दबदबा देखने को मिलता है WTO में डेवलप्ड कंट्री पर। साथ के साथ में ये भी देखा जाता है कि डेवलपिंग कंट्रीज को फोर्स किया जाता है कि वो अपने देश में से ट्रेड बैरियर्स को हटा दें। डेवलप्ड कंट्री क्या चाहते हैं, डेवलपिंग कंट्री, ध्यान रखना मैं बार बार डेवलप्ड डेवलप्ड बोल रहा हूँ तो यूएसए को अपने दिमाग में बना लो डेवलप्ड कंट्री। डेवलपिंग कंट्री की बात करें तो इंडिया को डेवलपिंग में ले लो, ठीक है। तो डेवलप्ड कंट्री कई बार क्या फोर्स करते हैं, डेवलपिंग कंट्रीज को बोलते हैं कि भैया अपने यहाँ पर आप ट्रेड बैरियर्स को हटाओ, रुकावटें जो आपने डाल रखी है ट्रेड में उनको हटाओ ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा सामान को यहाँ पर भेज सकें, है ना, ये ऐसा चाहते हैं। और दूसरी दूसरी देखो, एक तरफ तो डेवलप्ड कंट्री क्या चाह रहे हैं, डेवलपिंग कंट्री से कह रहे हैं कि आप अपने यहाँ से ट्रेड बैरियर्स हटा दो। दूसरी तरफ अगर डेवलपिंग कंट्री, जैसे मान लो इंडिया हमारा डेवलपिंग कंट्री है और यूएसए डेवलप्ड कंट्री है, डेवलपिंग कंट्री जब अपना कोई सामान भेजते हैं इनकी तरफ तो ये इंपोर्ट को रेस्ट्रिक्ट करते हैं, आने नहीं देते हैं और साथ ही साथ में अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस का इस्तेमाल करते हैं मार्केट को कंट्रोल करने के लिए। तो यहाँ पर देखी जाए तो डेवलप्ड कंट्री जो हैं वो दोनों तरफ से गलती कर रहे हैं। एक तरफ डेवलपिंग कंट्री को बोलने कि अपने मार्केट को ओपन करो, हमें तुम्हारे यहाँ सामान बेचना है, दूसरी तरफ अपने मार्केट को उनके लिए ओपन नहीं करते हैं, तो मतलब अपने ही अपना फायदा देखते हैं, उनको डेवलपिंग कंट्री से कोई मतलब नहीं। इसलिए इसको क्रिटिसाइज किया जाता है WTO को, क्योंकि ये WTO जो बनाया गया था ये डेवलप्ड कंट्रीज के इनिशिएटिव पर ही बनाया गया था। अब यहाँ पे जैसे एग्जाम्पल दे रखा है, an example of this is the trade in agricultural product. इसका एग्जाम्पल है एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट में trade. Agriculture in USA are heavily subsidized by their government so that they can export a product like wheat and cotton at very low prices to developing countries. This increase competition and adversely affect the farmers in these countries. तो आपको देखने को मिलेगा एक तरफ यूएसए मतलब जो है क्रिटिसाइज करता है, इंडिया में क्रिटिसाइज करता है कि आप फार्मर्स को बहुत ज्यादा सब्सिडी देते हो, जबकि खुद खुद मतलब यूएसए जो है अपने फार्मर्स को बहुत ज्यादा क्या देता है, सब्सिडी। सब्सिडी का मतलब होता है गवर्नमेंट जो आ, किसानों को जो पैसा देती है, गवर्नमेंट जो छूट देती है, उसको हम क्या बोल सकते हैं, सब्सिडी बोल सकते हैं ना। अब ज्यादा सब्सिडी देने से क्या होता है, वहां के जो किसान हैं वो उनके गेहूं और मतलब जो कॉटन है उनको कम प्राइसेस में डेवलपिंग कंट्रीज को बेच सकती हैं। अब डेवलपिंग कंट्रीज में क्या है, जब ये सस्ते में ये चीजें मिलती हैं तो डेवलपिंग कंट्रीज के लोग ये बाहर से जो प्रोडक्ट आ रहा है इसको खरीदते हैं, बजाय खुद के देश के मतलब जो सामान प्रोड्यूस हो रहा है उसको खरीदते नहीं है, क्योंकि और खुद का मतलब डेवलपिंग कंट्रीज का सामान महंगा पड़ता है और ये बाहर से जो आ रहा है ये सामान सस्ता पड़ता है। और ये सस्ता क्यों पड़ रहा है, क्योंकि डेवलप्ड कंट्री जो है इन पर क्या देती है, बहुत ज़्यादा सब्सिडी देती है, तो इसलिए WTO को क्या किया जाता है, क्रिटिसाइज किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे समझ में आया, यूएसए जो है खुद तो सब्सिडी देता है किसानों को, सब्सिडी मतलब छूट देता है, इसलिए वो जब अपने गेहूं को और मतलब कॉटन को बाहर बेचते हैं तो वो सस्ता पड़ता है, और जिस भी कंट्री में जा रहा है वहाँ के लोग इस, इस सामान को खरीदते हैं जो यूएसए से आ रहा है, क्योंकि ये सस्ता पड़ता है बजाय उनके देश में जो सामान प्रोड्यूस हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मतलब एक दोगलापन देखने को मिलेगा, डेवलप्ड कंट्री डेवलपिंग कंट्रीज पर तो प्रेशर बनाते हैं मगर खुद इन चीजों पर ध्यान देते नहीं है।
और भी कुछ चीजें आपको ध्यान रखनी है WTO के बारे में। तो मैंने बताया था बना कब था, 1 जनवरी 1995 को बना था। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है। पर्पज क्या है, इंटरनेशनल ट्रेड में जो बैरियर्स हैं या टैरिफ्स हैं उनको कम करना। हेडक्वार्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है और आज की डेट में 164 इसके मेंबर कंट्रीज हैं। तो इसके बारे में बस इतना आपको याद रखना है। So thank you, thank you so much. और अब तक आपने Lucky Education को सब्सक्राइब नहीं किया है तो subscribe it now and be the part of Lucky Education family.